Hello guys, welcome to all of you in learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे अपना डबल रो वाला अरेंजमेंट, ठीक है, वो भी वेरिएबल के साथ, ठीक है, वो भी कैसे पढ़ेंगे हम, वेरिएबल के साथ, ठीक है। इसके पहले भी मैंने आप लोगों को सारे विद वेरिएबल पढ़ा दिए, जितने तरीके की seating arrangement थी, ठीक है, और डबल रो वाला भी इसके पहले हम लोगों ने पढ़ रखा है, ठीक है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ उसे जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। तो आज हम डबल रो वाला विद वेरिएबल आज हम अपना कंप्लीट करेंगे, ठीक है। इसके बाद हमारा seating arrangement पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। seating arrangement की आज ये लास्ट क्लास है, ठीक है। उसके बाद हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम रहेगा पजल, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। ये रहा क्वेश्चन हिंदी पे, ठीक है। ये क्वेश्चन आप लोगों को बड़ा दिख रहा है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा हाई लेवल का, ठीक है, मेंस में पूछे जाना वाला क्वेश्चन है ये, ठीक है। नो डाउट थोड़ा लंबा है बट फिर भी हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, क्योंकि सिलेक्शन कब मिलना है, जब मेंस का एग्ज़ाम हमारा क्रैक हो जाएगा, ठीक है। उसके लिए इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए हम अपना एक ही करके हम समझेंगे, बिल्कुल आराम से समझेंगे, ठीक है। और आप लोग देखना कि कितनी ईजिली ये सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। सिर्फ देखने में बड़ा दिखता है, सॉल्व करने में उतना ज़्यादा टफ नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हिंदी पे था, अब हम चलते हैं इंग्लिश की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, ठीक है, ये पहली स्लाइड है। इसके बाद एक और स्लाइड आएगी, ठीक है, उसके इसके आगे की इन्फॉर्मेशन रहेगी वो दूसरी स्लाइड पे, ठीक है। तो चलिए हम इन्फॉर्मेशन को पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। Ten members of a family are sitting in a restaurant in two parallel rows of chairs, ठीक है। क्या बोल रहा है, दस सदस्य हैं, ठीक है, एक परिवार में कोई दस सदस्य हैं, ठीक है। वो कहाँ बैठे हुए, एक रेस्टोरेंट गए हैं भैया खाने पीने के लिए आराम से, ठीक है, वहाँ खाने पीने गए हैं। वो क्या करते हैं, दो पैरेलल रो में वो बैठे हुए हैं, ऐसे बैठे हुए हैं, ठीक है। चेयर्स लगे हुए हैं यहाँ पे ऐसे ही, उसमें वो बैठे हुए हैं, ठीक है। दस मेंबर हैं तो पांच इसमें बैठे हैं, पांच इसमें बैठे होंगे, ठीक है। कंटेनिंग फाइव पीपल्स ईच, बोल भी दिया इसने कि पांच पांच व्यक्ति ऐसे बैठे हुए हैं, ठीक है। ऐसे चेयर लगा हुआ है, इसमें चेयर बैठे हुए हैं चेयर में, ठीक है। क्या बोल रहा है अब, इन रो फर्स्ट, अब पहली रो में कौन बैठा है, मैंने आप लोग को बता रखा है कि रो वन ये हो चाहे ये हो, हमें उससे मतलब नहीं होता, ठीक है। हमें किससे मतलब होना चाहिए, फेस से और पर्सन से, ठीक है, कि उनका फेस कहाँ है और कौन कौन से व्यक्ति हैं, ठीक है, कौन सी रो में कौन से व्यक्ति हैं, ठीक है। तो बोल दिया इसने पहली रो में कौन कौन है, पहली पंक्ति में M N O P Q, और वो सभी are seated and all of them are facing south. जो M N O P Q है वो कहाँ देख रहे हैं, साउथ की तरफ, ठीक है। और क्या बोल रहा है, जो A B C D E है दूसरी पंक्ति में वो कहाँ देख रहे हैं, नॉर्थ की तरफ, ठीक है। तो अब हम कैसे बनाएंगे डायग्राम, एक ऐसे रहा, एक ऐसे रहा, ठीक है, दो पंक्ति हो गई। और क्या बोल रहा है ये दो पंक्ति में M N O P Q are seated, ठीक है। पहली पंक्ति में साउथ की तरफ देखो, एक साउथ देख रहा है तो मैंने आप लोग पता रखा है, दूसरा कहाँ देखेगा, नॉर्थ, ठीक है। तो साउथ वाला यहाँ आ जाएगा, नॉर्थ वाला यहाँ आ जाएगा, ठीक है, जब तो इनका फेस एक दूसरे की तरफ होगा। और इसने आगे क्या बोल दिया है, देखो each of them likes different flavours of ice cream, ठीक है। ये क्या है, इनको अलग अलग टाइप की आइसक्रीम पसंद है। तो अब मैं सबसे पहले क्या करूँगी, देखो सबसे पहले हम आइसक्रीम का फ्लेवर लिख लेते हैं, ठीक है। क्या लिख लेते हैं, आइसक्रीम की फ्लेवर, कौन कौन से फ्लेवर है, बटर स्कॉच तो हमने लिख लिया सिर्फ स्कॉच, ठीक है, या फिर शॉर्ट फॉर्म में लिख लो एस सी ओ ई लिख लो, ठीक है, स्कॉच। और क्या है, वेनिला हमने लिख लिया वैन, ठीक है। और क्या है, स्ट्रॉबेरी हमने लिख लिया स्ट्रॉ, ठीक है। और क्या है, ब्लैक चेरी मैंने लिख लिया चेरी, या फिर ब्लैक लिख लो, है ना, ब्लैक पहले आएगा तो हम लिख लेते हैं ब्लैक, ठीक है। और क्या है, चोकोबार हमने लिख लिया चोको, ठीक है। और क्या है, चोकोबार हो गया। और क्या है, मैंगो बार हमने लिख लिया मैंगो, ठीक है। और क्या है, मैंगो बार के बाद बटर क्लस्टर हमने लिख लिया। अच्छा, एक बटर स्कॉच है, एक बटर क्लस्टर है, ठीक है। तो इसमें हम लोगों को क्या होना चाहिए, कन्फ्यूज़न बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो एक हमने एस सी ओ लिखा तो एक हम क्लस्टर लिख लेते हैं, ठीक है, सी एल यू एस लिख लेते हैं, जिससे हमें कन्फ्यूज़न नहीं होगी बटर को लेकर, ठीक है। तो हम क्या लिख लेते हैं, C L U S cluster का, ठीक है। और क्या बोल रहा है, टूटी फ्रूटी मैंने लिख लिया टूटी, ठीक। और क्या बोल रहा है, इस टूटी फ्रूटी हो गया, ऑरेंज बार और करली वर्ली, ठीक है, हमने लिख लिया ऑरेंज और करली। ये आइसक्रीम हम लोगों ने आइसक्रीम के नाम लिख लिए फ्लेवर्स को, ठीक है। और क्या बोल रहे हैं आगे, but not necessarily in the same order, जरूरी नहीं कि वो इसी क्रम पे हो, ठीक है, अलग अलग लोगों को अलग अलग टाइप की आइसक्रीम पसंद होगी, ठीक है। In the given seating arrangement each member seated in a row faces another member of the row, मतलब एक पंक्ति में बैठा हुआ जो इंसान है वो दूसरे पंक्ति में बैठे हुए इंसान की तरफ देख रहा है, ठीक है। एक पंक्ति का सदस्य दूसरे पंक्ति के सदस्य की ओर देख रहा है, ठीक है। वैसे ही आएगा, पहला साउथ देखेगा तो दूसरा नॉर्थ देखेगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको बैठा लेते हैं। अब हम अपनी पंक्ति बना लेते हैं, ठीक है। ये मैंने क्या किया, ऐसे ड्रॉ कर लिया, ठीक है। ये दो पंक्ति हो गए मेरे, ठीक है। पहले वाले में कौन है, देखो साउथ की तरफ देख रहे हैं, मतलब मैंने आप लोग को पढ़ा रखा है नॉर्थ मतलब लेफ्ट टू राइट, साउथ मतलब राइट टू लेफ्ट, ठीक है। तो पहली पंक्ति वाले साउथ की तरफ देख रहे हैं, कौन कौन बैठा हुआ है, M N O P Q, ठीक है। तो साउथ आ जाएगा तो मतलब राइट टू left, ठीक है। इसमें कौन कौन आ गया, M N O P Q, ठीक है। और इसमें लेफ्ट टू राइट, इसमें कौन कौन आ गया, ए बी सी डी वाले, ठीक है। हमने लिख लिया, ऊपर ए एम एन लिखा तो नीचे तो obviously A B C D रहेगा, ठीक है। इतना पता चल गया हमें। अब क्या करते हैं, अब हम क्या करेंगे, अपनी इन्फॉर्मेशन को लिखने लग जाते हैं, ठीक है। तो चलते हैं अब अपनी यहाँ तक की इन्फॉर्मेशन हो गई। अब क्या करेंगे, हम दूसरे स्लाइड की ओर चलते हैं, ठीक है। उसके आगे की इन्फॉर्मेशन को हम नोट करते जाएंगे, ठीक है। तो ये रहा दूसरी स्लाइड। अब पिछली स्लाइड के आगे का इस स्लाइड में दिया हुआ, अब हम इन्फॉर्मेशन को पढ़ते हैं। D sits third left of the person. D क्या है, उस बंदे के थर्ड लेफ्ट पे, किस बंदे के थर्ड लेफ्ट पे है, जो क्या है ऑरेंज बार पसंद करता है। अब मुझे पता है कि डी कहाँ पे आना है, इसी लाइन पे आना है, तो मैं अब इसको अरेंज कर सकती हूँ, बिल्कुल अरेंज कर सकती हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे तो पता है। तो ये क्या हो जाएगा, ऑरेंज, ऑरेंज के एक दो तीन, थर्ड लेफ्ट पे कौन आ गया, डी, ठीक है। ऑरेंज के थर्ड लेफ्ट पे कौन आ गया, D. A B C D E यहीं पे आना है, इसलिए मुझे पता था कि ऑरेंज के थर्ड लेफ्ट पे डी है, तो हमने क्या किया, डी तो नीचे ही वाली लाइन पे आना है, तो हमने क्या किया, इसको अरेंज कर लिया, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे देखो, इतना हो गया। अब क्या बोल रहा है, M who likes black black cherry. अब मुझे पता चल गया ब्लैक चेरी, ये रहा ब्लैक, ब्लैक किसको पसंद है, एम को। मैंने ब्लैक के ऊपर लिख लिया एम, ठीक है। ब्लैक चेरी एम को पसंद है। अब बोल रहा है कि जो जिसको ब्लैक चेरी पसंद है एम को, वो क्या करता है, इमीडिएटली नेबर है, faces the immediately neighbour of D, मतलब एम को ब्लैक चेरी पसंद है, इसका फेस कहाँ है, डी के नेबर की तरफ, ठीक है। तो ये चार सीट तो यहाँ पे फिक्स हो गई, ठीक है, चार सीट फिक्स हो गई। अब डी के नेबर, डी का नेबर कौन हो सकता है, ये भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, ठीक है। तो डी के नेबर के अपोजिट पे एम यहाँ पे भी आ सकता है, एम यहाँ पे भी आ सकता है, हमें नहीं पता, अभी हमने सिर्फ ऐसे ही ड्रॉ कर लिया, ठीक है। और क्या बोल रहा है देखो आगे, इतना हो गया। ओ who likes strawberry, अब मुझे पता चल गया स्ट्रॉबेरी किसको पसंद है, ओ को मैंने लिख लिया। ओ को क्या पसंद है, ये रहा ओ, ये स्ट्रॉबेरी, ये एम का भी ब्लैक हमें पता है, ब्लैक चेरी, ठीक है। ओ स्ट्रॉबेरी पसंद करता है, कहाँ बैठा है देखो, O who likes strawberry seat second to the right of M, ठीक है। ओ कहाँ बैठा है, सेकंड राइट पे है एम के। अगर अब मैं एम को यहाँ पे जमा लूँ तो इसका राइट इधर आएगा, क्योंकि यहाँ पे साउथ देख रहे हैं तो हमें पता है साउथ में इस तरफ राइट है, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड राइट पे ओ आएगा क्या, नहीं, क्योंकि सीट तो ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। एम यहाँ पे ले लूँ तो इसके सेकंड राइट पे ओ आना है, तो कितनी सीट हो गई, सात सीट, हमें तो चाहिए सिर्फ पाँच सीट, तो एम यहाँ पे आएगा क्या, बिल्कुल भी नहीं आएगा एम यहाँ पे, ठीक है। एम यहाँ पे आएगा क्या, नहीं आएगा एम। तो एम कहाँ पे आएगा, एम हमारा फिक्स हो गया है यहाँ पे, ठीक है। एम हमारा कहाँ पे फिक्स हो गया है, यहाँ पे, ठीक है। एम यहाँ पे फिक्स हो गया है। अब एम के सेकेंड राइट पे ओ था तो ओ कहाँ पे फिक्स हो गया, यहाँ पे, ठीक है। ओ और एम क्या हो गए हमारे, फिक्स हो चुके हैं, ठीक है। एम के सेकेंड राइट पे ओ आ गया। अब पाँच पाँच सीट क्या हो चुकी है हमारी, बन चुकी है, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है इसके आगे, only one person sits between एन और पी। अब मुझे पता है एन और पी के बीच कितने व्यक्ति, एक, और एन पी ऊपर वाली लाइन पे ही आना है, तो एक बंदे यहीं पे ही आएंगे, एन पी यहाँ पे या फिर एन पी यहाँ पे, ठीक है, हमें नहीं पता, बाकी इतना पता है कि एन और पी यहीं पे ही आएंगे, उनके बीच में कोई एक व्यक्ति बैठा है जो कि कौन है, एम है, ठीक है। तो बचा कौन यहाँ पे, एम हो गया, एन हो गया, ओ हो गया, पी हो गया, बचा कौन, क्यू। क्यू को हमने यहाँ पे अरेंज कर दिया, ठीक है। अब देखो इसके आगे क्या लिखा हुआ है, Only one person sits between N and P लिखा था, उसके आगे who like vanilla and mango bar respectively. अब क्या हो गया देखो, एन पी लिखा है, उसके बाद हु लिख के इसने, अब हु इसके लिए सिर्फ यूज़ नहीं हुआ है, क्यों यूज़ नहीं हुआ है यहाँ पे, क्योंकि इसने बोल रखा है कि इनको रेस्पेक्टिवली क्रमशः क्या क्या पसंद है, वेनिला और क्या पसंद है, मैंगो बार। अब मुझे क्या पता चल गया, वेनिला किसके लिए यूज़ हुआ है, एन के लिए, मैंगो बार किसके लिए यूज़ हुआ है, पी के लिए, ठीक है, क्योंकि इसने बता दिया कि क्रमशः इनको ये ये पसंद है, ठीक है। तो वेनिला का क्या आ जाएगा, एन, हमने लिख लिया वेनिला के नीचे एन, ठीक है। और क्या था, मैंगो बार पी, तो मैंगो बार के नीचे क्या आ जाएगा, पी। मैंगो बार कहाँ है, ये रहा, ये आ गया हमारा पी, ठीक है, ये भी हो गया हमारा, ठीक है। ये समझ में आया, इतनी लाइन तक का हमने क्या किया, इतना हमारा अरेंज हो चुका है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है देखो, अब क्या बोल रहा है, इतना हो गया, B and E are immediately neighbour of each other, ठीक है। अब बी ई यहाँ पे भी आ सकता है, बी ई नेबर है, बी ई नेबर है, बी ई नेबर है, ठीक है भैया, ठीक। और क्या बोल रहा है, E who does not face M और एन। देखो अब ई किसके अपोजिट नहीं है, एम के भी और एन के भी, तो ई यहाँ पे तो एम फिक्स हो चुका है, तो ई यहाँ पे आएगा क्या, नहीं, तो ई यहाँ पे नहीं आ सकता, तो मैंने ई को हटा दिया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, इतना हो गया, E who does not face M N like butter scotch. अब बटर स्कॉच किसको पसंद है, ई को, हमने लिखे है स्कॉच किसको पसंद है, ई को, ठीक है। बी ई के लिए तीन जगह थी, जिसमें से ई की एक जगह क्या हो चुकी है, कैंसिल हो चुकी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम, B does not like orange bar. अब देखो बी को ऑरेंज बार, ऑरेंज बार तो यहीं पे ही आना है, जबकि यहाँ पे बी को पसंद नहीं है तो बी यहाँ पे आएगा क्या, नहीं, तो बी की भी प्लेस यहाँ से ख़त्म हो गई, ठीक है। बी की एक ये वाली प्लेस बची, एक ये वाली, ई की एक ये वाली, एक ये वाली, ठीक है। और पढ़ते हैं आगे, A sit second right of the person. A क्या है, उस बंदे के सेकेंड राइट पे, जो क्या है, who likes chocobar, जो जिसको क्या पसंद है, चोकोबार। चोकोबार पता है क्या अभी किसको पसंद है, नहीं पता हमें, है ना, नहीं पता हमें चोकोबार किसको पसंद है, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे चोको, ठीक है भैया, इतना समझ में आ गया। C likes neither black cherry, अब सी को ब्लैक चेरी भी पसंद नहीं है और बटर क्लस्टर भी पसंद नहीं है, ठीक है। सी को क्या पसंद नहीं है, ब्लैक चेरी, हम लिख लेंगे ब्लैक, और क्या पसंद नहीं है इसे, बटर क्लस्टर, तो हम लिख लेंगे क्लस्टर, ठीक है। और क्या बोल रहा है, The one who likes vanilla faces the one who likes curly wurly. अब वनीला किसके अपोजिट है, करली वर्ली के, ठीक है। वनीला कौन है, एन। एन किसके अपोजिट आ जाएगा, करली वर्ली के, तो हम लिख लेते हैं एन अपोजिट है किसके, करली के, ठीक है। और क्या बोल रहा है, एन अपोजिट है करली के, हो गया। और क्या बोल रहा है, Q does not like black cherry, ठीक है, Q does not like black cherry, ठीक है। क्यू को क्या पसंद नहीं है, ब्लैक चेरी पसंद नहीं है, ठीक है। इतना समझ में आया। बी ई नेबर है, देखो अब बी यहाँ पे आएगा तो ई यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। बी यहाँ पे आएगा तो ई यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अभी तक की इन्फॉर्मेशन से क्या पता चला मुझे, इतनी इन्फॉर्मेशन थी जो कि हमने लिख ली, ठीक है। E who does not face M N हो चुका है, बी ई नेबर है हो चुका है, ठीक है। और क्या लिखा हुआ है, देखो ई लाइक बटर स्कॉच, ये भी लिखा हुआ था, ठीक है, हमने लिख लिया। ई क्या है, बटर स्कॉच है, मतलब ई क्या है, ये ऑरेंज वाली जगह पे आएगा क्या, नहीं, इसको तो क्या पसंद है, बटर स्कॉच, तो ई के लिए एक ही जगह बची यहाँ पे, तो हम ई को यहाँ पे फिक्स कर लेंगे, ठीक है। ई यहाँ पे फिक्स हो चुका है, ठीक है। तो बी कहाँ पे हो जाएगा फिक्स, डेफिनेटली यहाँ पे, ठीक है। और एक बात बोला है मुझे इसने कि ई क्या है, अपोजिट नहीं है एन के, एम और एन के हमने पढ़ा, ई अपोजिट नहीं है एम और एन के, तो यहाँ पे एन आएगा क्या, यहाँ पे नहीं आएगा, यहाँ पे एन आ सकता है क्या, नहीं, तो यहाँ पे डेफिनेटली कौन आ जाएगा, पी, ठीक है। तो यहाँ पे कौन आ गया, एन, ठीक है। यहाँ पे कौन आ गया, एन, और ये एम था, ठीक है, यहाँ पे ओ था। इतना फिक्स हो चुका है, देखो इतना हमारा फिक्स हो चुका है। नीचे वाले में किसे फिक्स करना है, ए और सी को, ठीक है। अब देखो चोकोबार के सेकेंड राइट पे ए आना है, अगर चोकोबार, ये ए सी को एक बार हटा दो, अगर चोकोबार को मैं यहाँ पे ले लूँ तो एक दो सेकेंड राइट पे ए आएगा, नहीं, ए के लिए कौन सी प्लेस बची फिर ये, ठीक है, ए के लिए ये बची, तो चोकोबार कहाँ पे आ जाएगा, बी। चोकोबार किसको पसंद है, बी को। चोकोबार के सेकेंड राइट पे ए आ गया, ये वाली भी इंफॉर्मेशन यूज़ हो गई, ठीक है। इतना समझ में आया, ये वाली इन्फॉर्मेशन भी यूज़ हो गई। अब क्या बोल रहा है, देखो अब सी यहीं पे बचा हमारा, है ना, सी यहीं पे बचा। अब देखो ऊपर का इन्फॉर्मेशन को हम लिखते जाते हैं। देखो ई को क्या पसंद है, ये वाला ई को यहाँ पे क्या पसंद है, बटर स्कॉच, हमने लिख लिया स्कॉच, ठीक है, ये यूज़ हो गया हमारा, ठीक है। ऑरेंज किसको, ऑरेंज भी यूज़ हो चुका है। नीचे एक करली बचता है, उसे हम यहाँ पे लिख लेते हैं करली, ठीक है, ये भी हट गया। अब देखो क्या बचा, एम, एम को क्या पसंद है, ब्लैक, हमने लिख लिया ब्लैक, ठीक है। पी को क्या पसंद है, मैंगो, हम इसे भी हटा देते हैं और पी को क्या लिख लेते हैं हम, मैंगो, ठीक है, हमने लिख लिया। पी को क्या पसंद है, मैंगो, एम ए एन लिख लिया हमने, ठीक है। और एन को क्या पसंद है, वेनिला, हमने लिख लिया वी ए एन। ओ को क्या पसंद है, स्ट्रॉबेरी, हमने लिख लिया एस टी आर, ठीक है। ये भी यूज़ हो गया, ये भी यूज़ हो गया, ये भी यूज़ हो गया, ठीक है। अब क्या बचा, देखो चोकोबार भी हमने नीचे जमा दिया है। देखो क्लस्टर बचा, टूटी फ्रूटी ये भी हमने अरेंज कर दिया, क्लस्टर, टूटी फ्रूटी और करली, ठीक है, ये तीन बचे हुए हैं। देखो क्लस्टर बचा है, टूटी फ्रूटी बचा, क्या बचा था और करली, ठीक है, क्या बचा था हमारा करली। देखो अब क्या पता है, देखो बी अपोजिट नहीं है एम और एन के, सॉरी ये ई था, हमने गलती से इसे बी लिख दिया था, है ना। देखो बाजू पे लिखा हुआ ई अपोजिट नहीं था एम और एन के, ठीक है, हमने इसको बाई मिस्टेक क्या लिख दिया था, बी लिख दिया था, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन भी हम यूज़ कर लिए, ठीक है। अब देखो एन किसके अपोजिट है, करली के, यहाँ पे लिखा हुआ है एन किसके अपोजिट है, करली के, तो ये एन ये रहा, इसके अपोजिट कौन है, बी, तो बी क्या आ जाएगा हमारा, करली आ गया, ठीक है, बी क्या आ गया हमारा, करली आ गया, ठीक है। तो करली भी क्या हो गया, यूज़ हो गया, ठीक है। और क्यू को क्या पसंद नहीं था, देखो सबसे लास्ट वाली लाइन आप देख सकते हैं, क्यू को क्या पसंद नहीं है, ब्लैक चेरी, तो ब्लैक चेरी आना नहीं, ठीक है, ये तो ऑलरेडी नहीं आया, क्यू ब्लैक चेरी नहीं आया, ठीक है। और सी को क्या पसंद नहीं है, देखो सी को क्लस्टर पसंद नहीं, सी क्लस्टर पसंद नहीं आएगा तो सी को क्या पसंद आ गया, टूटी फ्रूटी, हम लिख लेंगे सी को क्या पसंद आ गया, टूटी फ्रूटी, ठीक है। तो बचा कौन, बचा क्या है हमारा, देखो टूटी फ्रूटी हो गया, ब्लैक चेरी हो गया, है ना, करली हो गया, हमारा एक आइसक्रीम कौन सी बच गई, क्लस्टर, क्लस्टर किसका आ जाएगा हमारा, क्यू का, ठीक है। ब्लैक बटर क्लस्टर किसका आ गया हमारा, क्यू का, हमने लिख लिया, ठीक है। क्लस्टर हमने सी एल यू लिख लो, है ना, क्लस्टर सी एल यू हमने ऐसे लिख लिया, ठीक है। तो ये हमारा आइसक्रीम भी क्या हो गया, अरेंज हो गया, ठीक है। पहली लाइन पे कैसे अरेंज हुआ, O N M P Q, जो कि क्या क्या पसंद है, strawberry, vanilla, black cherry, mango bar और क्लस्टर। नीचे कैसे अरेंज हुआ, C T V E A, C को क्या पसंद है, टूटी फ्रूटी, डी को क्या पसंद है, करली वर्ली, बी को क्या पसंद है, चोकोबार, ई को क्या पसंद है, बटर स्कॉच, ठीक है, ए को क्या पसंद है, ऑरेंज, ठीक है। ये हमने क्या किया, अपना अरेंज कर लिया, ठीक है। इतना समझ में आया कैसे कैसे आया, है ना। तो चलो इतना अरेंजमेंट हमारा हो चुका है। आप देख सकते हैं कि एक ही इन्फॉर्मेशन को हमने कैसे यूज़ करके इसको सॉल्व कर लिया। ये अरेंजमेंट अब हमारी क्या हो गई है, ये फिक्स हो चुकी है, ठीक है। मेरे पास यहाँ पे प्लेस नहीं थी इसलिए थोड़ा सा हौच पौच हुआ, बाकी हम क्या करेंगे, एग्जाम में हमारे पास बिल्कुल रफ सीट रहती है, उस पर क्या करेंगे हम आराम से इन्फॉर्मेशन लिख के यहाँ पे अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। ऊपर पे ऐसे आइसक्रीम वगैरह का नाम लिख दो, ठीक है। बाजू पे जल्दी जल्दी लिख के हम क्या करेंगे, हमें क्वेश्चन की तरफ जाना नहीं पड़ेगा। आज मैंने आप लोगों को क्वेश्चन से इसलिए करवाया क्योंकि यहाँ पे मेरे पास प्लेस बची हुई नहीं थी, ठीक है। अगर बची हुई होती तो डेफिनेटली मैं यही बोलूँगी कि यहाँ पे आप क्या करना, इसको लिख लेना, उसके बाद ही सॉल्व करना, ठीक है। इससे क्या होता है, बहुत जल्दी सॉल्व हो जाता है। आज एक दो लाइन हम क्या कर रहे थे, इधर उधर हो जा रही थी। क्यों हो रही थी, क्योंकि आज मैंने यहाँ पे लिखा हुआ नहीं था, ठीक। आज की क्लास अब हम यहाँ पे अपनी कंप्लीट करते हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिएगा मैक्सिमम, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। आज हमारा seating arrangement पूरा कंप्लीट हो चुका है। कल से हम क्या पढ़ेंगे, कल से हम स्टार्ट करेंगे अपना पजल पढ़ना, ठीक है। कल से हम क्या करेंगे, पजल पढ़ना स्टार्ट कर देंगे। Seating arrangement में भी हमने क्या क्या पढ़ लिया, seating arrangement में circle, square, rectangle, triangle, single row, double row, ठीक है, ये पढ़ा। इसमें भी हमने क्या पढ़ा, inside outside, inside plus outside, ठीक है। इसमें भी इनसाइड आउटसाइड और इनसाइड प्लस आउटसाइड एक साथ वाला, ठीक है। इसमें भी वही, इसमें वही। इसमें क्या पढ़ा हमने, नॉर्थ पढ़ा, साउथ पढ़ा और नॉर्थ प्लस साउथ का एक साथ वाला पढ़ लिया, ठीक है। और इसमें तो एक लाइन नॉर्थ रहती है, एक लाइन साउथ रहती है। इतना पढ़ा हमने, बिल्कुल एक एक करके मैंने पार्ट बनाया। उसके बाद क्या किया हम लोगों ने, उसके बाद क्या हमने इसका विद वेरिएबल, इसका विद वेरिएबल, इसका विद वेरिएबल, इसका विद वेरिएबल, इसका विद वेरिएबल और इसका विद वेरिएबल, ठीक है। ऐसा करके हम लोगों ने अपना seating arrangement पूरा कंप्लीट कर लिया हुआ है, ठीक है। तो कल से हम एक नया चैप्टर पढ़ेंगे जिसका नाम रहेगा पजल, ठीक है। तो हम यहाँ पे सेशन को एंड अप करते हैं, ठीक है। कल फिर मुलाकात होगी एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.